सहकारी सभा का ख्याल आते ही हमारे दिमाग में दूध, मक्खन और खाद की बिक्री की तस्वीर बन जाती है। बदले वक्त में सहकारिता अपनी पकड़ में होती नजर आई थी, लेकिन अब सहकारी सभाएं अस्पताल, डिस्पेंसरी, चेकअप लेबोरेटरी तथा दवाइयों की बिक्री करते नजर आएगी। जी हाँ, भारत में सहकारी सभाएं नई भूमिका में नजर आने वाली है। भारत सरकार ने नई योजना को मंजूरी दे दी है, जिसमें ग्रामीण मेडिकल सर्विस देने के लिए सहकारी सभाओं को लोन दिए जाएंगे। यानी कि कॉर्पोरेट कंपनियों के अलावा कुछ लोगों का समूह सहकारी सभा बनाकर अस्पताल चला पाएंगे। केंद्र सरकार स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में पहली बार सहकारिता का मिलन करने जा रही है। ग्रामीण भारत में स्वास्थ्य सेवाओं की कमी दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने अब कोऑपरेटिव का रास्ता अपनाया है। लॉन्च की गई आयुष्मान सहकार योजना के तहत सहकारी संस्थाओं को ग्रामीण इलाकों में अस्पताल, मेडिकल कॉलेज खोलने से लेकर अन्य स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए ऋण उपलब्ध कराएगा। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम ने अगले कुछ वर्षों में इसके लिए दस हजार करोड़ रुपए कर्ज देने का ऐलान किया है। पूरे देश में और खास करके ग्रामीण इलाकों में कोऑपरेटिव की अहम मौजूदगी है। दूध उत्पादन से लेकर विभिन्न क्षेत्रों में कोऑपरेटिव किसानों के बीच काम कर रही है। इनमें कुछ कोऑपरेटिव संस्थाएं ऐसी भी हैं जो अस्पताल भी चलाती हैं। सरकार बता रही है देश में 50 से ज़्यादा अस्पताल कोऑपरेटिव संस्थाएं द्वारा संचालित किए जा रहे हैं। सरकार का दावा है कि अस्पतालों ने सफलता से काम किया है। दूसरी ओर ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य सुविधाओं की भारी कमी है। सरकार की तमाम कोशिशों के बावजूद निजी क्षेत्र ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य सेवाओं में निवेश के लिए आगे नहीं आ रहे हैं। सरकार का मानना है वहां पहले से काम कर रही कोऑपरेटिव संस्थाओं को जोड़ने से ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाने में क्रांतिकारी बदलाव आएगा। ऐसी ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें Aaj Shaam Plus. हमारी खबरों की अपडेट पढ़ने के लिए विजिट करें हमारी website www.aajshaamplus.com।